नमस्कार सभी को, good morning, good afternoon, good night. जब भी आप वीडियो देख रहे हैं तो आज के वीडियो में अपन देखने वाले हैं हिंदी कक्षा बारह का syllabus, जो कि सौ नंबर का आपका पेपर आता है। तो खंड का में क्या क्या पूछा जाएगा, खंड का जो है आपका पचास नंबर का रहेगा। इसमें पहला प्रश्न होगा हिंदी गद्य का विकास से संबंधित, ठीक है। तो इसमें पाँच प्रश्न होंगे टोटल, एक एक नंबर वाले, ठीक। उसके बाद है द्वितीय प्रश्न में काव्य साहित्य का विकास, ठीक है। तो इससे संबंधित यहाँ पे ये भी दिया है कहाँ कहाँ से किस किस से संबंधित क्वेश्चन पूछे जाएंगे। भारतेंदु युग है, द्विवेदी युग है, छायावाद, प्रगतिवाद और नई कविता इत्यादि से क्वेश्चन पाँच पूछे जाएंगे, ठीक है, एक एक नंबर वाले। उसके बाद तीसरा क्वेश्चन है पाठ्यक्रम में निर्धारित गद्यांशों पर आधारित प्रश्न पूछे जाएंगे। पांच प्रश्न होंगे, दो दो नंबर वाले, दस अंक, ठीक है। और उसके बाद इसी प्रकार से पद्यांश, यानी गद्यांश पद्यांश दोनों से बीस नंबर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, दस दस नंबर के, ठीक है। उसके बाद आता है हमारा पांचवा प्रश्न का, पांचवें का का इसमें लिखा है गद्य के पाठों के लेखकों के साहित्य परिचय, जीवनी, कृतियाँ, भाषा शैली, है ना। अस्सी शब्दों में आपको लिखना है, पाँच नंबर के होते हैं ये प्रश्न, यानी कि जीवन परिचय टाइप का, ठीक है। उसके बाद आ गया खा क्वेश्चन, पांचवें का खा, इसमें भी कवि का जीवन परिचय लिखना होता है और अस्सी शब्द में लिखना है, ये भी पाँच नंबर का ही प्रश्न होता है, ठीक है। उसके बाद हम छठवां क्वेश्चन देखेंगे सीधे। छठवें क्वेश्चन में क्या होता है, कहानी चरित्र चित्रण। तो कहानी लिखनी होती है, इसमें भी अस्सी शब्दों में लगभग कहानी लिखनी होती है, एक कहानी के आपको पाँच नंबर मिलते हैं। उसके बाद है सातवां क्वेश्चन। तो सातवां क्वेश्चन भी हमारा मतलब खंड काव्य से संबंधित होता है। इसमें लिखा खंड काव्य की विशेषताएं, पात्रों का चरित्र चित्रण और प्रमुख घटनाओं पर आधारित यहाँ पे क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है खंड खा देखेंगे पहले, पचास नंबर का खंड खा भी होता है। इसमें आठवां क्वेश्चन है पठित पाठ्य पुस्तक के निर्धारित पाठों के संस्कृत गद्य के संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद, यानी कि संस्कृत वाला जो अनुवाद है वो आपका पूछा जाता है, सात नंबर का, ठीक है। उसके बाद है इसी का खा, आठवें का खा, इसमें क्या पूछा जाएगा, इसमें भी पठित पाठ्य पुस्तक के निर्धारित पाठों के संस्कृत पद्य की पद्य का संस्कृत हिंदी अनुवाद पूछा जाता है, ये भी सात नंबर का होगा। उसके बाद संस्कृत से ये दो अनुवाद हो गए चौदह नंबर के साथ साथ, है ना। उसके बाद है पाठों पर आधारित लघु उत्तरीय प्रश्न जो कि संस्कृत में उत्तर देने होते हैं, दो प्रश्न दो दो नंबर के, यानी कि चार नंबर के यहाँ से क्वेश्चन हो जाएंगे आपके। और दसवां क्वेश्चन है काव्य सौंदर्य के तत्व, तो इससे संबंधित क्वेश्चन है यहाँ पे का रस वगैरह से संबंधित है ना, सभी रस जो भी दिए आपके syllabus में दो नंबर के होते हैं उदाहरण सहित। उसके बाद है अलंकार, अलंकार भी दो नंबर के आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे, तो यहाँ पे अलंकार वगैरह दिए हुए हैं। उसके बाद छंद हो गए, ठीक है, अलंकार छंद हो गए, ये इनसे संबंधित भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे, चौपाई वगैरह, ठीक है। और उसके बाद क्वेश्चन ग्यारहवां आ जाएगा निबंध, हिंदी के मौलिक अभिव्यक्ति दिए हुए विषय पर आपको निबंध लिखना है। तो यहाँ पे जो निम्नलिखित विषय दिए हुए हैं इनसे संबंधित कोई सा निबंध आएगा आपको एग्जाम में लिखने के लिए, जो कि नौ नंबर का होगा। और सारे क्वेश्चन के आंसर भी हम बताएंगे, ठीक है। जैसे कि पाँच छः आपको निबंध बताएंगे, दोनों तरफ से चार चार जीवन परिचय, आठ जीवन परिचय बता देंगे। तो सारे प्रश्न भी हम यहाँ पर आपको क्लियर कराएंगे, ठीक है। तो आपकी तैयारी यहीं से हो जाएगी, इसी चैनल से आपको अलग से पढ़ने की ज़रूरत नहीं होगी। उसके बाद संस्कृत व्याकरण से भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे, यानी कि इसमें बारहवां क्वेश्चन है संधि से संबंधित, ठीक है। तो यहाँ पे निर्धारित अंक भी हैं, तीन क्वेश्चन यहाँ से पूछे जाएंगे इनसे संबंधित, एक एक नंबर के संधि हो गया, व्यंजन, विसर्ग वगैरह, इनसे क्वेश्चन संबंधित होंगे, तीन क्वेश्चन तीन नंबर के, एक एक नंबर के, ठीक है। उसके बाद समास वगैरह हो गया, दो नंबर का होगा ये समास। उसके बाद तेरहवां क्वेश्चन है प्रत्यय बारह, तो प्रत्यय से संबंधित भी क्वेश्चन आएंगे दो एक एक नंबर के, ठीक है। प्रत्यय वगैरह से क्वेश्चन दो आएंगे। उसके बाद खा इसमें दिया है व्यक्ति वगैरह से क्वेश्चन मिलेंगे आपको दो, ठीक है। उसके बाद पत्र लेखन, पत्र लेखन भी हम यहाँ पे पढ़ा देंगे आपको दो, मतलब दो तीन, कम से कम चार से पाँच हम पत्र की आपको प्रैक्टिस करवा देंगे, इसमें से एक आपका फंस जाएगा, तो आठ नंबर का ये है, ठीक है। उसके बाद में आता है आपका जी आपके मतलब पुस्त वो है चैप्टर वगैरह, पुस्तक का नाम और लेखक का नाम और पाठ का नाम। तो ये आपकी जो पहली फर्स्ट बुक है उसमें टोटल जो चैप्टर हैं वो आठ हैं, ठीक है। गद्य में, गद्य में आठ चैप्टर हैं आपके। उसके बाद अगर पद्य की बात करी जाए तो पद्य में टोटल ग्यारह चैप्टर हैं आपके, ठीक है। काव्य में, काव्य में कितने हैं? ग्यारह चैप्टर। उसके बाद अगर कथा भारती की बात करी जाए, कथा साहित्य हेतु, तो जो कहानी वगैरह है उसमें पांच कहानी है आपकी टोटल, ठीक है। और एक कहानी पाँच नंबर की पूछी जाती है, ठीक है, पंचलाट बहादुर वगैरह में से, तो इन्हें भी आपको अच्छे से तैयार कर लेनी है। उसके बाद अगर बात करी जाए खंड काव्य से संबंधित, यहाँ पे क्वेश्चन दिए हुए हैं चैप्टर, ठीक है। तो यहाँ पे ये मुक्ति यज्ञ लेखक श्री सुमित्रानंद पंत, तो ठीक है। और ये यहाँ पे जिला भी दिए हुए हैं, तुम्हारे जिला में जो भी क्वेश्चन है, ठीक है, तो आपको पढ़ लेना है। त्यागपथी वगैरह, ठीक है, तो जो बरेली वगैरह में त्यागपथी है, ठीक। तो अपने हिसाब से जो आपके में मतलब।
खंड काव्य का जो भी दिया हुआ हो चैप्टर, अपने ज़िला के हिसाब से आपको तैयार कर लेने हैं। तो यहाँ पे ज़िला दिए हुए हैं, एक बार आप इन्हें अच्छे से देख लेंगे, है ना, स्क्रीनशॉट ले लो, जिससे कि आपको पता चल जाए कि कौन से ज़िला में, ठीक है, कौन सा है। तो इधर ज़िला दिए हुए हैं, ठीक है, दे इधर मतलब चैप्टर के नाम दिए हैं और कौन सा चैप्टर किस ज़िला में है, तो यहाँ ज़िला के नाम दिए हुए हैं। पाँच अंक का क्वेश्चन यहाँ से पूछा जाता है एग्जाम में, ठीक है। और इसके बाद है संस्कृत दिग्दर्शिका, यानी कि संस्कृत के ये ग्यारह चैप्टर हैं, इनसे संबंधित क्वेश्चन होते हैं आपके एग्जाम में, ठीक है। और क्वेश्चन किस किस प्रकार के होंगे, तो एक तो संस्कृत में उत्तर दो, है ना, और क्या होगा, संदर्भ सहित अनुवाद लिखने के लिए दो क्वेश्चन आएंगे। ये इसी प्रकार के क्वेश्चन होते हैं जो आगे हमने बता दिए। सौ नंबर का आपका पेपर होगा, ठीक है। तो syllabus आपका ये इतना ही है, सौ नंबर में आपको इतना ही पढ़ना है सब कुछ, ठीक है। इतना आप तैयार कर लेते हैं ठीक ठाक से तो हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड आ सकते हैं, है ना। लेकिन इसी चैनल से तैयारी करते हैं तो मैं भी कह सकता हूँ कि आपको पचानवे प्लस अंक आराम से आ जाएंगे, ठीक है। इतनी तैयारी हम करा ही देंगे आपको, ठीक है। तो चिंता करने की कोई बात नहीं, आप हिन्दी के लिए निश्चिंत रहिए। इसी चैनल को सब्सक्राइब कर कर नोटिफिकेशन को ऑन कर लें, जिससे कि हम जब भी कोई वीडियो डालेंगे आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाया करेगा, ठीक है। हिन्दी ही नहीं, सभी सब्जेक्ट की तैयारी इसी चैनल से आप कर सकते हैं, ठीक है। Thanks watching for video.